बार बार बर मांगव। हर सिदे हुशिरी रंग। अपद सरो जयन पायनी। भगति शदा सतशंग। मैं आपसे बार बार यही बरदान मांगता हूँ कि मुझे आपके चरन कमलो की अचल भगति और आपके भगतों का सतशंग। शदा प्राप्थो। यह लक्षमी पते हर सिखो कर मुझे यही दिजिए। बरनी उमापति राम गुना हरसी गए कैलास अतब प्रभु का पिन दिवाय शबा विधी शूख प्रदबास। स्री राम चंद्र जी के गुनों का बरनन करके उमापति महादेव जी हरसी धोकर कैलास को चले गए। तब प्रभुने बानरों को शब प्रकार से सुख देने वाले डेरी दिल वाये। सुनुख अगपति यह कथा पावनी अत्री विधता पभभभभः दावनी। अ महाराज कर शुभय अभीशे का जै सियाराम जै जै हनुमान। अशुनत अलाहीनर बीरती बीबे का जै सियाराम जै जै हनुमान। हे गरूर जी सुनिये यह कथा शब को पवित्र करने वाली है। दैहिक, दैविक, भौतिक, तीनों प्रकारों के तापो और जन्म मिर्तु के भय का नास करने वाली है। महराज सिरी राम चंद्र जी के कल्यान में राज्या भिशेक का चरित्र निश्काम भाब से सुन कर मनुष्य बैराग और ज्यान प्राप्त करते हैं। अज्ये सकाम नर सुन ही जगाब ही जैसी आराम जै जै है नुमान। अशुख संपती नाना भी धीपाब ही जैसी आराम जै जै है नुमान। अशुर दूर लभ अशुख करी जगा माही अंतकाल रगुपती पूर जाही। और जो मनुष सकाम भाबशे सुनते और जो गाते हैं वे अनेकों प्रकार के शुख और संपती पाते हैं। जगत में देव दूरलव शुखो को भोग कर अंतकाल में श्री रगुनात जी के परमधाम को जाते हैं। तो जैसी आराम जै जै है नुमान जैसी आराम जै जै है नुमान। जैसी आराम जै जै हनुमान सियावर राम चंद्र की जै अयोद्या राम लला की जै ब्रिंदावन विहारि लाल की जै पवन शुत हनुमान की जै बोलो भाई शब शंतन की जै हर हर महादेप जैसी बस्तंत वो भाई जैसी बसंभो